आज अब तक जो तथा कथित एक्साइज केस पर हुआ है उसको देख के समझ के यह बात कही जा सकती है कि यह पूरा का पूरा मामला मनी लॉंडरिंग का नहीं यह मामला हिंदुस्तान के इतिहास का सबसे बड़ा राजनितिक शडियंत्र है जिसके अंदर हिंदुस्तान के सबसे जादा वोटों से और सबसे जादा सीटों से जीतने वाले किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री मिस्त सबसे आगे जो आते हैं अर्विंद के जीवाल उनको और उनकी पॉलिटिकल पार्टी को और उनकी दिल्ली और पंजाब की दो सरकारों को आट रहों कि नश्ट करने का कुचलने का खत्म करने का एक बड़ा श्रेंत रहें है अब तक हम सब गड़े देखा है । से हाजारों करोड की बात थी फिर सैकडलों की बात थी फिर 100 करोड की बात थी बातें तो करोडों की हो रही है कि maior कि किसी भी जगय wooden 되면 अब तक ED या CBI को एक रुपे की भी गैर कानूनी रिकवरी नहीं हुई एक रुपे की भी यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है जब करोडों का हेर फेर हो और एक रुपे की भी रिकवरी ना हो तो इस जांच के उपर बड़े सवाल खड़े होते हैं कई गवाहों के बारे में बार-बार कहा जा रहा है कि गवाहियां आएं गवाहियां आएं मैं आपको कुछ गवाहों के बारे में बताना चाहता हूं कि उनकी गवाही किस तरीके से ली गई बार-बार कोट्स में ओन रिकॉर्ड यह बात आई है कि गवाहों के उपर दबाव गया गवाहों को मारा गया पीटा गया डराया गया धमकाया गया और उनके उपर यह दवाव बनाया गया कि वह अपनी पुरानी गवाही बदलके वह गवाही दें जो एडी कह रही है जो केंद्र सरकार की एजनसी कह रही है वह गवाही दें और यह ओन रिकॉर्ड है यह मेरे एलिगेशन नहीं है यह सब और रिकॉर्ड है चंदन रिवडी जिनका अपना बयान बदलने के लिए उनके ओपर दबाव डाला गया उन्होंने आई-कोड के इंदर डाली है इस बारे में असरी हो उनकी रिट यह थी है कि उनको इतना मारा गया इतना पीटा गय एक के दोनों कान के पढ़ने हैं यह हाइश कोड के अंदर ws दाली थी कि वो कह रही है वो बयान दें अपने बयान को बदलें और उन्पिल्लस ही का बयान है और िकॉर्ड सकुंब है उनको अपनी गवाही बदलने के लिए दराया गया धंकाया अँपे उनके परिवार के बारे में कि पत्नी के बारे में उनकी बेटी नहीं है यह कॉर्ट में ओनान रिकार्ड बात हैu ऐसे ही समीर महिंद्रू ओन रिकॉर्ड है कि उन्होंने कहा कि उनके पिता जी को इडी वालों ने अपने दफ्तर में रोका उनकी पत्नी को एयरपोर्ट पे रोका गया और उनसे जेल में इडी ने इस तरीके से जबरदस्ती जूटे बयान लेने की कोशिश की ये ओन रिकॉर संझे सिंग जी ने अप्रेल पिरेस क्वाओं के बारे में और उनकी कोट्स के अंदर जो स्टेटमेंट्स कि इसके बारे में जो ऑन रिकॉर्ड बाते आई हैं उसके अप्टाय किस तरीके से घवाम ओंको डँरा के धमका के धीडी ने झूटे भैज लिए हैं कृं यह यहो पूरा का पूरा मामला फर्जी सबूतों और जूटे गवाहों पर आधारित है इसका आधारी जूट है इसके बाद जो सबसे बड़ी गवाही अर्विंद केजरिवाल जी के खिलाफ इस्तमाल हो रही है वो है मगुंटा रेड़ी और उनके बेटे रागव रेड़ी के विशे में मगुंटा रेड़ी के बारे में हम सब जानते हैं कि उनको एंडिये ने प्रधानमंत्री मोदी जी कि अलाइंस ने आंदर प्रदेश के अंदर टीडी पी से टिकट दिया है वो एंडिये के सांसद बनने के उमिद्वार है उनके विश्य में में बताऊं मुख्यमंत्री जी नहीं कोर्ट में बताया था 16 सितंबर 2022 को मगुंटा रेड़ी के यहां छापा पड़ता है उनसे अ अर्विंद केज्रिवाल जी के विशे में कोई ऐसी बात नहीं है जो अर्विंद जी के खिलाफ हो पांच महीने बीदते हैं कि दस फरवरी 2023 को रागव रेड़ी जो मगुंटा रेड़ी के बेटे हैं उनको गिरफतार करती है इडी जेल में डालती है रागव के जेल में छे बार बयान होते हैं उनके पिता के कई बार बयान होते हैं सब बयानों में वो कोई ऐसी बात नहीं कहते जो अर्विंद केज्रिवाल के खिलाफ हो यह बात ओन रिकॉर्ड है उसके बाद पांच महीने जब बेटा जेल में रह लेता है तो बात टूप जाता है और 16 जुलाई को रागव के पिता मगुंटा रेड़ी अपना बयान बदल के अर्विंद केज्रिवाल के खिलाफ पहली बयार बयान देते हैं को अट्थारा जुलाई को रागव रेड़ी को छोड़ दिया जाता है तो छोड़ने की शर्ती यह कि अर्विंद केज्रिवाल के किलाफ ब्यान देना है फिर वो बयान अर्विंद किज्रिवाल के खिलाफ देते हैं चाहे वो section 50 का बयान हो चाहे वो section 164 का बयान हो जब आपने एक आदमी को डराई दिया धंकाई दिया फिर इसकी क्या value है कि वो बयान वो PMLA के अंदर section 50 में दे रहा है या 164 का बयान दे रहा है डरा हुआ आदमी तो जहां चोराहे पर ले जाओगे तो चोराहे पर भी जूट बोलेगा जब आपने उसको बेल ही इस condition पर दी है कि आपको छोड़ेंगे तब जब आप बयान अर्विंद के इज्रिवाल के खिलाफ दोगे तो इस बात की क्या कीमत रह जाती है कि वो बयान ED के सामने दिया जा रहा है यह मजिस्ट्रेट के सामने दिया जा रहा है यह बात तो साबित हो गई कि उसको डरा के धंका के जेल का डर दिखा के उसके पिता को और उससे गलत और जूटी गवाही ले गई यह बात तो साबित है इसमें क्या बचा है और इन लोगों के भरतिये जिनता पार् वो जगन रेड़ी की पार्टी से थी तब तक वो जगन रेड़ी में थे जब एंडिये से बादचीर टीडीपी की शुरू हो गई तो वो टीडीपी में आ गए और उनको टीडीपी से टिकट मिल गए यह बात तो बिल्कुल साफ साफ है आज जो फैसला हाई कोट का आया है कोट है कोट के इंस्टिटूशन है इंस्टिटूशन का हम सम्मान करते हैं और हम सम्मान पूर्वा के कहना चाहते हैं कि हम इस फैसले से सहमत नहीं है और इस फैसले के खिलाफ हम सुप्रीम कोट जाएंगे और सुप्रीम कोट के अंदर अपनी बात रखेंगे कि आपका कोई सवाल है तो आप प्रूब सकते हैं कि आप वही आगुमेंट दोरा रहे हैं जिसको दिल्ली हाई कोट ने अभी खारिच किया है और यह भी काया कि अप्रूबर जो है वह एक टेस्टेट पॉर्मुला रहा है साथ में बेल इडी नहीं देती है कोट देती है कि मैं यहीं बात कह रहा हूं कि आज जो भारतिय जन्ता पार्टी के प्रवक्ता टीवी पर बैठके ग्यान देंगे प्रेस कॉंफरेंस में जो ग्यान देंगे वह वहीं ग्यान है जब संजे सिंग जी की बेल इसी कोट में इसी जज साहब ने रिजेक्ट की थी तो यहीं बड़ी बड़ी बाते की गई थी कि हाई कोट ने फैसला दे दिया डिस्टिक के उपर हाई कोट होता है हाई कोट के उपर सुप्रीम कोट होता है इसलिए बनाया गया है कि सम्विधान निर्माताओं को ये बात पता थी कि अगर निचली कोर्ट गलती कर दे तो उसके उपर जाए जाए और अगर वो कोर्ट गलती कर दे तो उसके उपर जाए जाए इसलिए फैसले पटे जाते हैं और यही सारी बातें हाई कोट ने इसी तरीके से संजे सिंग जी के विशे में कही थी यही बेंच थी यही कोट था और फिर हम जब सुप्रीम कोट में गए उनी तथ्यों के अधार पे उनी अर्गूमिंट्स के अधार पे जिनमें हाई कोट ने संजे सिंग जी के पक्ष में क जादा बहस करेंगे तो हमको ऐसा फैसला लिखना पड़ जाएगा कि आपका ये पूरा पूरा केस जो है ये हावा में उड़ जाएगा ये बात सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने एडी के वकील को कही थी ये बात सब के सामने हैं और कोई आपके पास सवाल है तो पूप सकते है आप बारवार ये कह रहे हैं कि सुनाव उसे रोखने के साधिश थी लेकिन कोट ने साफ काया कि इस बात के रियायत नहीं दे जाता थी कि वो एक मुस्लमंत्री है नेता है लेवल प्लेइंग फील्ड की आर्गूमेंट हम लोगों ने दी थी और मुझे लगता है कि जिस त और वही हूँ बहू आर्गूमेंट्स जब हमने सुप्रीम कोट में दी जो देश की सबसे बड़ी अदालत है थ्री जजज बेंच है वहाँ पर वो सारी की सारी आर्गूमेंट्स मानी गई और सुप्रीम कोट ने संजे सिंग जी को रिलीफ दिया इससे जादा मैं आपको क्या कह सकता हूं कोट है कोट का फैसला है कोट के उपर बड़ी कोट है बड़ी कोट में जाएंगे हम वो लोग हैं जो कोट में विश्वास रखते हैं बारती जनता पार्टी कौन सी पार्ट लिए जो देश की सबसे बड़ी कोट को भी नहीं मानती है कि देश की सबसे बड़ी कोट की पांच जैजिस की ब्यyn्च ने फैसला दिया कि दिल्ली सरकार को अधिकारीयों के ऊपर सारे अधिकार हैं मगर केंद्र की भरतिया जंता पार्टी ने ओडिनेस लाकिया सुप्री स्प्रिम कोट की Constitutional Bench ने कहा, Election Commissioner को लगाने का अधिकार केंदर सरकार का नहीं है, इसके लिए जो तीन लोग Election Commissioner को चुनेंगे, उसमें एक प्रधानमंत्री होंगे, एक लीडर ऑपोजीशन होंगे, एक Chief Justice होंगे, सबसे बड़ी अधालत ने कहा, और भारती जनता पार्टी की का इंद्र सरकारने का नहीं हम नहीं मानते सुप्रीम कोट और उन्हें वो मामला पलट दिया और चीफ जस्टिस की जगे उन्होंने अपने मंत्री को लगा दिया ताकि अपनी मनमानी से इलेक्शन कमिशन बनाएं और आप देखी रहे हो क्या हो रहा है तो हम वो पार्टी नहीं है भारती जनता पार्टी की तरह जो सुप्रीम कोट की सबसे बड़ी अदालत को भी पलटने का काम करें जो सुप्रीम कोट तक से सहमत नहीं है हम वो पार्टी है जो कहते हैं कि लगातार छोटे कोटों के फैसले बड़े कोट बदलते हैं और बड़े कोटों के फैसले उससे बड़े कोट बदलते हैं क्यों और हमें Supreme Court पर बहुत भरोसा है कि जैसे माननियह Supreme Court संझे संजे सिंग जी को रिलीव दिया मिलाख हाई कोड़ के फैसले के बाद संजे सिंग जी को रिलीव दिया हमें पूरी उमीद है कि अर्विंद केजरिवाल जी के मामले में मानिय सुप्रीम कोड रिलीव देगा मैं आपको यह बताता हूं जब कोड रिलीफ ही नहीं दे रहा तो हर अर्गूमेंट को खारीज ही करेगा कोड यह कोई नहीं कहा हूं संजे सिंग जी के मामले में वही वकील थे वही जजज साहब थे वही आर्गूमेंट थी हाई कोड में रिजेक्ट हुआ फिर वही वकील उसी आर्गूमेंट के साथ सुप्रीम कोड गए सुप्रीम कोड के तीन जजज के बेंच ने रिलीफ दे द प्रदान मत्री जी आपने दस साल देश में शासन कर लिया अब थोड़ी काम की बात बताईए कि आप हतनी जो वादे दो प्रदाइब कम के दूजार ने सहाँ टीज़कुक्त मिल रही है अभी तक नहीं मिल रही है उन बातों की बात करें प्रदानमंत्र जी को बहुत समय दिया देश के लोगों ने शुदाष उत्रिवेदी जी को पते नहीं चला खुक्र技 तो हो गई है निसट करोड रुपे की रिकबरी हो गई है है और कोट ने सबसे बड़ी बात है उस चीज को एक्नॉलिज किया हाई कोड़ ने दो बातों को हाई कोड़ने आज अज अग्नॉलिज किया मैं समस्ता हूं जो हमारी बड़ी जीत है कोट ने इस चीज को एकनॉलिज किया कि 69 करोड रुपिया इलेक्टोरल बॉंड के माध्यम से शरत रेड़ी की कंपनियों से भारतिय जनता पाटी को आया कोट कि जो मगुंटा रेड़ी हैं और उनके बेटे हैं जो अर्विंद केजरिवाल के खिलाफ सबसे बड़े गवाह हैं वह मगुंटा रेड़ी भारतिय जनता पार्टी की अलाइंस की तरफ से चुनाव लड़ रहे हैं सांसत का यह दोनों चीज हुई यह बात और है कि हम उमीद कर रहे थे कि इसके उपर इंवेस्टिकेश्न भी होगी केंदर सरकार क्यों इ연ऄर करना चाहती है इसके ऊपर कहें कीडी उसको इंवेस्टिकेट करें